जय हिंद दोस्तों, तो कैसे हैं आप सभी। तो जैसे कि मैंने आपको पहले भी कहा है कि आप सभी के साथ में कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मजाक करते रहेंगे और वो मजाक आपके साथ में होता ही रहेगा। आपको बस थोड़ा-थोड़ा उसमें समझना है और आपको परेशान नहीं होना है। इसके पहले जैसे दो न्यूज़ आई कि आपका जो री एग्जाम है वो कब कराया जाएगा, उसी तरीके से अब न्यूज़ नहीं आई है बल्कि भर्ती बोर्ड की तरफ से एक सीधे नोटिस आया है कि हाँ जो आपका एग्ज़ाम है वो कब कराया जाना है। नोटिस मैं आपको दिखा रहा हूं, आप पहले इसको देखिए और उसके बाद में हम इसके बारे में यहाँ पर बात करते हैं। तो देखिए आपको ये कितनी बढ़िया तरीके से नोटिस आपको दिख रहा है, ये देखने से ही लग रहा है कि कितना सही है ये। इसमें ये लिखा हुआ है कि आपकी जो परीक्षा हुई थी 17 और 18 को चार पालियों में, इसको जो अपरिहार्य कारणों से निरस्त किया गया था, अब इसकी जो पुनः यानी कि आपका जो री एग्जाम कराया जाना है वो 20/6/2024 और 21/6/2024 को संभावित है। एकदम एक्यूरेट डेट इन्होंने फिक्स कर दी है। इसके पहले केवल एक ही डेट यहाँ पर आई थी। अब एक ही डेट थी तो मैंने आपको बताया भी था कि एक ही दिन में इतनी बड़ी परीक्षा को कराना शायद संभव नहीं है, क्योंकि पहले संभव नहीं हो सका है तो बाद में भी एक ही पाली में एक ही दिन में इसको करा पाना संभव नहीं होगा। तो अब यहाँ पर क्या है भाई, दो डेट आपके लिए आ गई है कि अब तो बच्चा इस पर भरोसा करेगा ही करेगा कि हाँ दो दिन में पहले भी हुई थी तो दो दिन में अब ये परीक्षा हमारी हो सकती है। लेकिन इसमें देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं जो बताती हैं कि ये चीज़ गलत है। एक चीज़ और है जो बताती है कि ये चीज़ गलत है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि ऐसे नोटिस आखिर वायरल कौन करता है। देखो, आप सभी पढ़ाई करने वाले मासूम से बच्चे हो, आपके सामने जो कुछ भी रख दिया जाएगा, चाहे मैं अपनी बातों के तरीके से आपको कुछ भी बताऊं या कोई भी हो, आपका जो दिमाग है वो उस तरफ थोड़ा बहुत बटेगा। अब ये कौन कर रहे हैं, इनका क्या मोटिव है, वो बस यही हो सकता है कि इतने बच्चे हैं भाई, लगभग 50 लाख के आसपास बच्चे हैं जो इसमें फॉर्म भरे हैं, जो तैयारी करने वाले बच्चे हैं, इनकी एक झूठी सी खबर इन सभी बच्चों में एक हड़कंप मचा देती है और शायद इनको उसी में मजा आता है। जो भी कोई कर रहा है शायद उसकी यही इच्छा होती है कि हाँ एक खलबली सी हमेशा मची रहे सभी बच्चों के बीच में, तो ज़्यादा बेहतर यहाँ पर होना है। तो आपको क्या करना है, आप चूंकि अब समझदार हो चुके हो, अब आपके साथ भी ऐसी कई घटनाएं हो चुकी हैं ये झूठी अफवाहों वाली, तो जैसे ही कोई आपके पास तुरंत खबर आ जाती है, आपकी जो हार्ट बीट है उसको बढ़ना नहीं चाहिए। सबसे पहले आपको भी वहाँ पर थोड़ा सा धैर्य बना के समझना है कि ये जो चीज़ आई है क्या ये सच में ऐसा लग रहा है कि भर्ती बोर्ड ने ही भेजा है, और अगर भर्ती बोर्ड ने भेजा है तो ये जो चीज़ है ये सबके लिए है। भाई एग्ज़ाम की सूचना ऐसा तो है नहीं कि कोई ऐसी ऑफिशियल है जो आ, केवल अधिकारी से किसी दूसरे अधिकारी के पास ही जाएगी। भाई ये तो सभी स्टूडेंट को भी पता होनी चाहिए कि हाँ उनका एग्ज़ाम कब होना है। तो आपको परेशान होने से बेहतर है कि आप भर्ती बोर्ड की वेबसाइट पर जाएं और वहां पर देखें कि हाँ जो नोटिस हमारे सामने आई है, जो लेटर हमारे पास आया है, क्या ये भर्ती बोर्ड की वेबसाइट पर अवेलेबल है। अगर है तो ठीक है, आप संतुष्ट हो सकते हैं, और अगर नहीं है तो वो जो फेक वाली चीज़ है उस पर आपको बिल्कुल भी भरोसा नहीं करना है। ये एकदम से फेक है और इसको फेक किसने बताया है तो यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और दिखाता हूँ।
ये देखिए आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, ये भर्ती बोर्ड का जो ट्विटर हैंडल है जिसको हम लोग एक्स के नाम से अभी जानते हैं, यहाँ पर इसको जो ये नोटिस है इसको यहाँ पर डालने के बाद में और सीधे तौर पर भर्ती बोर्ड ने यहाँ पर क्या लिखा है कि आरक्षी भर्ती 2023 की लिखित परीक्षा के संबंध में जो ये फर्जी वायरल किया जा रहा है, जो लेटर है इसको फर्जी तरीके से वायरल किया जा रहा है। इस तरीके का कोई भी लेटर, कोई भी नोटिस भर्ती बोर्ड की किसी भी वेबसाइट पर नहीं डाला गया है। और जैसे ही कुछ भी अपडेट होता है भर्ती बोर्ड की तरफ से आपके एग्जाम को लेकर के, वो भर्ती बोर्ड की वेबसाइट पर दिखेगा और आप सभी को वो चीज़ें पता भी चलेंगी। तो इससे ये तो साफ जाहिर होता है कि ये जो चीज़ है वो बिल्कुल यहाँ पर फेक है। और अगर भर्ती बोर्ड ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं इसके बारे में भर्ती बोर्ड नहीं भी बताता है, फिर भी बहुत सारी नोटिस ऐसे वायरल होती रहती हैं जो एक्चुअल में फेक होती हैं। तो उसी तरीके से ये भी यहाँ पर एक फेक है। अभी ज़रूरी नहीं है कि ये चीज़ फेक आ गई है तो इसके बाद में कुछ नहीं आएगा। अभी हो सकता है कि आपको दो चार दिन में फिर से कोई ना कोई अपडेट ऐसी देखने को मिले कि आपका एग्ज़ाम कब होगा, आपका फिजिकल कब होगा, आपका मेडिकल कब होगा। ऐसी बहुत सारी अफवाहें आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। आपको कुछ नहीं करना है, आपको केवल और केवल अपनी तैयारी करनी है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं करना है। आप सभी लोग जानते हो कि एग्ज़ाम में अगर आपको सिलेक्शन लेना है, अगर सच में आपको नौकरी चाहिए तो उसका केवल एक ही रास्ता है और वो है आपकी पढ़ाई, आपकी तैयारी। इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। तो भाई आपको बस केवल अपनी तैयारी करते रहना है और कर रहे हैं आप अपनी तैयारी को और उसको ज़बरदस्त तरीके से करते रहिए। धीरे धीरे अपने अंदर वो इम्प्रूवमेंट लाने की कोशिश करिए और वो आएगा और एक दिन ऐसा भी आएगा जब आपको आपकी वर्दी मिलेगी, आपका जो सपना है वो पूरा होगा। और ऐसे झूठी खबरों पे, झूठी अफवाहों पे आपको भरोसा नहीं करना है। थोड़ा समझने की कोशिश करिए, उसको देखिए कि क्या चीज़ है, ये सही है गलत है, आपको खुद ही वो चीज़ समझ में आने लगेगी और आपका जो डिसीजन लेने की जो कैपेसिटी है, कैपेबिलिटी है, वो भी यहाँ पर कहीं ना कहीं बढ़ जाएगी। आप खुद समझ पाएंगे कि हाँ कौन सी चीज़ गलत हो रही है, कौन सी चीज़ सही हो रही है। और जो सही और गलत में फ़र्क करने का तरीका है, अगर आप इसको अभी यहाँ पर सीख लेते हो तो श्योर है कि इन फ्यूचर जब आप यूनिफॉर्म में होगे तो आपके सामने ऐसे बहुत सारी चुनौतियाँ आएंगी जहाँ पर आपको डिसीजन लेना पड़ेगा कि कौन सही कर रहा है, कौन गलत कर रहा है। तो ये चीज़ वहाँ भी आपको फ़ायदा देगी। तो अगर उसकी तैयारी आप अभी से करते हैं तो शायद आपके लिए बहुत बेहतर होगा। और तैयारी करते रहिए अपनी। मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में। चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा, वीडियो को लाइक करके और इसको शेयर कर दीजिएगा सबके पास में, क्योंकि सबके दिमाग में कुछ ना कुछ अभी चल रहा होगा। तो मैं मिलता हूँ आपसे फिर अगले वीडियो में। जय हिंद।